नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम फिर से लेकर आए एक और मजेदार lift and carry story. Kapil और अंजू की शादी को लगभग छह महीने हुए थे। कपिल चाहता था कि उसकी वाइफ अंजू से lift and carry करे, पर अंजू ऐसा नहीं करना चाहती थी, बल्कि उसे लगता था कि कपिल का दिमाग खराब है। भला एक लड़की भी लड़के को कैसे lift and carry कर सकती है। हालांकि कपिल अंजू को कन्विंस करने के लिए कई बार उसे lift and carry videos दिखाता रहता, पर अंजू से lift and carry करने के लिए कतई तैयार न थी और उसे लगता था कि कपिल का दिमाग खराब है। जब वो कुछ दिन के लिए अपने मायके रहने आती है तो वो अपनी माँ को ये सारी बात बताती है। अंजू की बात सुन उसकी माँ काफी हंसती है और कहती है, बस इतनी सी बात। वो कहती है, अधिकतर लड़कों में अपनी वाइफ या किसी और लड़की द्वारा खुद को lift and carry करवाने की फैंटेसी होती है और हमारी शादी के बाद तुम्हारे पापा भी ऐसा ही कुछ चाहते थे, पर मुझे भी तुम्हारी तरह लगता था कि मैं उन्हें lift and carry नहीं कर पाऊंगी। पर एक बार जब मैंने उन्हें lift and carry करना शुरू किया तो मैंने देखा कि उन्हें lift and carry करना काफी आसान है। साथ ही इसमें मुझे काफी मजा आया और मैं उन्हें lift and carry करना एंजॉय करने लगी और कई सालों तक लगातार मैं उन्हें lift and carry करती रही। और अब भी जब कभी मुझे मौका मिलता है तो मैं उन्हें lift and carry कर लेती हूँ। अपनी माँ की ऐसी बातें सुन अंजू काफी हैरान थी, पर उसे यकीन नहीं आ रहा था। अंजू को यकीन दिलाने के लिए उसकी माँ कहती है कि मैं आज रात को तुम्हारे फादर को lift and carry करूंगी, तुम चाहो तो छुपकर देख सकती हो। रात को अंजू छुपकर देखती है। उसकी माँ उसके पापा को कई अलग अलग तरह से काफी देर तक lift and carry करती है, जिसे वो दोनों काफी इंजॉय करते हैं। इतनी उम्र में अपनी माँ द्वारा अपने फादर को lift and carry किए जाने से अंजू का कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाता है और वो डिसाइड करती है कि घर जाकर वो भी कपिल को जरूर lift and carry करेगी। दोस्तों, ये lift and carry स्टोरी बस यहीं तक। अगली वीडियो में हम देखेंगे किस प्रकार अंजू कपिल को lift and carry करती है। तब तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें।